सब्सक्राइब कीजिए Eram In The Kitchen को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर आए। अस्सलाम वालेकुम, welcome to Eram In The Kitchen. आज हम आपके सामने बनाने जा रहे हैं इमली की khaty mhiti chutney और हरे धनिया की khaty chutney. अपने व्यूवर्स की रिक्वेस्ट पर मैं इसकी रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ, तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। हरे धनिया की चटनी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कप हरा धनिया लिया है, छः जवे लहसुन के लिए हैं, चार हरी मिर्च ली है, आधा नींबू लिया है, एक इंच की अदरक ली है, हाफ टी स्पून नमक लिया है और वन फोर टी स्पून ज़ीरा लिया है। आप चाहें तो आधी कप पुदीना भी ले सकते हैं। इसको हम एक जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट तैयार करेंगे चटनी बनाने के लिए। अदरक को हम स्लाइसेस में काट लेंगे और इसमें नींबू भी निचोड़ देंगे। आधी कप हम इसमें पानी डालेंगे और फिर इसको ग्राइंड कर लेंगे और हमारी चटनी तैयार हो गई है हरे धनिया की। ये देखिए कितनी बेहतरीन चटनी हमारी तैयार हुई है। ये हमारी हरे धनिया की khaty chutney थी। अब हम इमली की मीठी चटनी तैयार करते हैं, तो चलिए इसकी रेसिपी हम आपसे शेयर करते हैं। इमली की मीठी चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ 50 ग्राम इमली ली है। इसको मैंने एक घंटा पहले पानी में भिगो दिया था। अब देखिए ये फूल गई है और इसके बीज मैंने निकाल लिए थे।
अगर आपको जल्दी है तो आप इसको गर्म पानी में भी 20 मिनट के लिए भिगो सकते हैं।
आप चाहें तो इसमें 25 ग्राम खजूर भी बीज निकाल के ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें ये भीगी हुई इमली ट्रांसफ़र करेंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार करेंगे। अब हम एक बोल लेंगे और एक छन्नी लेंगे। छन्नी के होल थोड़े हमारे मोटे होने चाहिए तो हमारा जो पेस्ट है ये अच्छे से छन जाएगा। बीच में जो इमली का रेशा और पल्प आता है वो छन्नी से छानने से छन जाता है और हमारी चटनी बिल्कुल स्मूथ तैयार होती है। पानी अगर आपको कम लगेगा तो इसमें आप थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं और इसको ईज़िली छान सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसको छान लेंगे और इमली का स्मूथ पानी हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें जो मसाला डालेंगे उसकी तैयारी करते हैं। हाफ टी स्पून ज़ीरा है, वन फोर टी स्पून सौंफ है और टू पिंच हींग है। इन तीनों से हम इमली की चटनी में तड़का लगाएंगे। टू टू स्पून शक्कर है, टू टू स्पून कॉर्नफ्लोर है, आप इसकी जगह ararot भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून soth का पाउडर है, आप इसकी जगह अदरक भी डाल सकते हैं ग्रेट करके। हाफ टी स्पून kala namak है, half teaspoon red chilli powder है और टू पिंच जर्दे का रंग है।
50 ग्राम मैंने गुड़ लिया है, इसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है ताकि आसानी से पानी में डिज़ोल्व हो जाए। अब हम एक पैन लेंगे, गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और उसमें एक टेबल स्पून तेल डालेंगे। अब हम इसमें ज़ीरा, हींग और सौंफ डालेंगे। जब ज़ीरा सौंफ हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब फिर हम इसमें इमली का पानी डालेंगे। पानी जब हमारा अच्छे से हीट हो जाएगा तब फिर हम इसमें गुड़ डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गुड़ हमारा अच्छे से डिज़ोल्व हो गया इसमें। अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। हम इसमें टू टीस्पून शक्कर भी डालेंगे क्योंकि शक्कर डालने से इसका खट्टा मीठा टेस्ट आता है। और इसमें बाकी के मसाले भी ऐड कर देंगे
और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
इमली की khaty mhiti chutney बनकर हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसमें थोड़ी थिकनेस लाने के लिए इसमें टू टीस्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे, जिसको हम टू टेबल स्पून पानी में कॉर्नफ्लोर को मिक्स करके हम इस चटनी में डालेंगे। ये देखिए, ये मैंने डाला है इसमें और ये देखिए थिकनेस इसकी देखिए, ये धीरे धीरे हमारी चटनी गाढ़ी हो गई है। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद एक बॉयल आने पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इमली की khaty mhiti chutney बनकर हमारी तैयार है। अब हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। आप चाहें तो इसमें खरबूजे के बीज भी डाल सकते हैं, इससे ये और भी टेस्टी हो जाएगी। देखिए कितनी अच्छी khaty mhiti chutney इमली की बनकर हमारी तैयार हुई है। इसके अंदर एक ख़ास बात यह है कि इस चटनी को हम स्टोर कर सकते हैं और जब भी आपके घर में पानी बताशा, टिकिया, दही बड़ा बने तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एयर टाइट जार में भरकर आप इस चटनी को तीन से चार हफ्ते तक यूज़ कर सकते हैं। ये थी मेरी इमली की और हरे धनिया की khaty mhiti chutney की रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हाँ, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर आए। Thank you.